हेलो फ्रेंट्स मैं डॉक्टर संदीबसीन केरवल मेडिकल सेंटर से आज हम बात करेंगे लाइपोमा लाइपोमा क्या होता है और उसका मैनेजमेंट क्या है कई बार ऐसा होता है कि हमारी बॉड़ी में इसके नीचे जो चर्बी है फैट है वह कुछ गांटों के रूप में कठा होने लगता है तो यह फैट डिपॉसिट्स जो स्के नीचे होता है इसको हम लाइपोमा बोलते हैं जातर यह लाइपोमा एक वेलफ इफॉर्म स्टॉक्चर के सामने आता है इसके एरांड एक सकते हैं लाइपमा की जो गांटे होती हैं वह बहुत सौफ्ट होती हैं कंपेट टू निरो फाइब्रोमा जिनकी गांट जिनकी जो काफी हाड होती है टच करने पे लाइपमा बॉड़ी के किसी भी हिस्से पर हो सकता है लेकिन खास करके हमको ये कंदों पर हमारी पीट पर औ और कहीं बार ये हमारे फोरेड पे भी हो सकता है कहीं बार लाइपमा को हम सबेशेस सिस्ट या डर्माइड सिस्स से कंफ्यूस करते हैं उससे हमको इसको डिफ्रेंशेट करना पड़ता है कि ये लाइपमा चर्बी की गांट है या कोई और प्रॉब्लम है इसके अंदर और कहीं बार हम कुछ areas हैं जहांपे इसको surgically पूरा कट ना करके अगर हम scarr नहीं चाहते हैं तो उसको liposuction से remove कर सकते हैं खास करके breast के अंदर जैसे extra trail of spence है कहीं बार हम उसमें liposuction सही इस fat को निकाल लेते हैं एक और तरीका जो हम इस्तमाल के लाइपोमा के अंदर जो गांटे हमारी बनी हुई है चर्बी की उसके उपर एक कट देकर इंसीजन देकर इस चर्बी की गांट को बाहर निकाल सकते हैं इसमें हमारे पास एक लीनियर स्कार यानि एक निशान जरूर आएगा वो रह जाता है अगर आपकी बाद में लाइपोमस हम स्टमेस कर सकते हैं लाइपोसुक्शन से कम कर सकते हैं तो इस आधू मैठल बाइच विकल्ड टील फ्रीकल मेठ जो डाईप टोंड ट्रेट जीकिल मैं पी3-3-1 मेंद मोट चोटे सी अगर लाइपोमस है तो अब्लि Coach in Call it की अभी उन करवा सकते हैं, you don't have to embarrassed or lived with shame, अगर आप lipoma से face कर रहे हैं, तो get them removed by surgical management. Thank you friends, Dr. Sandeep from Carewell Medical Center.